आगरा में सरवाधेत लोग प्रिये चैनल सीन्यूस की एक को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें प्रवासी मजदूरों को लेकर प्रदेश की योगी सरकार बहत गंभीर है प्रवासी मजदूरों के राशन कार्ड बनाने की खास योचना शुरू की गई है प्रवासी मजदूरों को विशेश राशन कार्ड के माध्यम से तीन महीने तक का मुफ्त राशन मिलेगा प्रवासी मजदूरों को लेकर प्रदेश की योगी सरकार बेहत गंभीर है प्रवासी मजदूरों को किसी वे प्रकार की परिशानी ना हो इसका ध्यान योगी सरकार रख रही है प्रवासी मजदूरों के लिए राशनकार बनाये जा रहे हैं साथ ही तीन महीने का मुफ्त रा जनपत्व में प्रवाशी स्रमिक आये हुए थे उसमें सरकार का निर्देश प्राब्द हुआ था कि ऐसे प्रवाशी स्रमिक जिनके पहले से रासनकार्ड नहीं बनाए गये हैं और वो पातरता रखते हैं उनके प्रासमित्ता क्या अधार पर रासनकार्ड नेज़त करा जाय जिसके करब में ये निरुदेश हम लोगों को मही महीले के लास्ट में फराब्ट हुआ था और ततपरता से जलाजिकारी महोदे के निरुदेशाम साथ टीम में गठित करके इसमें काम करवाया गया आगरा में बड़ी संख्या में प्रवासी मजदूर हैं तमाम ऐसे प्रवासी मजदूर हैं जिनके पास राशन कार्ड नहीं था काफी संख्या में प्रवासी मजदूरों के राशन कार्ड बन कर तयार भी हो गए हैं जिन लोगों के राशन कार्ड नहीं हैं उनसे राशन कार्ड बनवाने की अपील की गई है। प्रवासी मजदूरों के राशन कार्ड किसी भी आईडी पर बनाये जाएंगे। प्रवासी मजदूर पहुंचे हैं जो देश के बिभिन राज्यों में काम करते थे। प्रदेश की योगी सरकार द्वारा प्रवासी मजदूरों के लिए प्रवासी मजदूर आयोग भी बनाया गया है। प्रवासी मजदूरों के लेकर प्रवासी मजदूरों के लिए लागू की गई हैं। प्रवासी मजदूरों के लिए लेकर बेहत गम भी रहे। इसके पीछे क्या बजय हैं या सरकार जानती है। आम जनता भी इस बात को समझने लगी है कि प्रदेश की योगी सरकार परवासी मजदूरों को उत्ता प्रदेश में रखना चाती है जिससे उत्ता प्रदेश का मजदूर दूसरे राज्यों में जाकर भटकता ना फ्रे इसके पीछे राई नितिक मंसा भी हो सकती है अपने सा पातिया नूब अगिल के साथ राकिस कनोजिया सी न्यूज आगराव